दुनिया में सबसे बड़ी चीज होती है आपका मन। कहते हैं ना, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। यानी मन अगर मजबूत हो तो दुनिया की हर मुश्किल दूर की जा सकती है, और मन अगर कमजोर हो तो दुनिया की हर खुशी में भी खुशी नहीं मिलती है। मन की एक विचित्र समस्या है जिसको कहते हैं अवसाद यानी डिप्रेशन। और आजकल ये अवसाद, ये डिप्रेशन बहुत तेजी से बढ़ रहा है। यहाँ तक कि छोटे-छोटे बच्चों में, तमाम युवाओं में, तमाम युवकों में इस तरह के अवसाद की स्थिति देखी जाती है। तो आखिर वो कौन से ग्रह होते हैं जो डिप्रेशन पैदा करते हैं, और अगर डिप्रेशन जैसी नौबत आ गई है तो इस डिप्रेशन को ज्योतिष के नजरिए से दूर कैसे किया जाए, आज इस विषय पर बात करेंगे। चाल चक्र में क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि कब किसी व्यक्ति को डिप्रेशन की समस्या हो जाती है, अवसाद हो जाता है। डिप्रेशन के लिए कौन से ग्रह जिम्मेदार होते हैं, अवसाद पैदा करते हैं, और किन उपायों से डिप्रेशन की, अवसाद की समस्या दूर हो जाती है। सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर कौन से ग्रह किसी व्यक्ति को डिप्रेशन देते हैं, कौन से ग्रह होते हैं जो अवसाद के लिए जिम्मेदार होते हैं। देखिए, चंद्रमा जो है ये मन का स्वामी है। चंद्रमा मन का मालिक है। कहते हैं चंद्रमा मनसो जायतः, चंद्रमा मन का अधिपति है। और जो डिप्रेशन की बीमारी है या जो अवसाद है, ये मन का ही तो खेल है, मन से ही डिप्रेशन पैदा होता है। इसीलिए अवसाद में, डिप्रेशन में चंद्रमा की सबसे बड़ी भूमिका होती है। बुध जो होता है ये बुद्धि का मालिक है, और बुध क्या करता है, डिप्रेशन को कंट्रोल करता है या डिप्रेशन को बढ़ा देता है या घटा देता है। क्योंकि जो आपकी बुद्धि है वही आपके मन पर नियंत्रण कर सकती है। आप अपने मन पर नियंत्रण अपनी बुद्धि की वजह से कर सकते हैं। बुध बुद्धि का मालिक होता है और अवसाद को नियंत्रित करने के मामले में या बढ़ाने के मामले में यह काम करता है। जिनकी kundli में चंद्रमा खराब हो, थोड़ा बहुत डिप्रेशन हो जाए, और अगर बुध थोड़ा अच्छा हो तो वो डिप्रेशन को कंट्रोल कर लेते हैं, वो उस स्थिति से बाहर निकल आते हैं। यानी बुध की बड़ी भूमिका होती है डिप्रेशन को कंट्रोल करने के मामले में।
चंद्रमा अगर कमजोर हो या दूषित हो तो अवसाद जरूर होता है। अगर चंद्रमा kundli में कमजोर है, नीच का चंद्रमा है, अस्त चंद्रमा है, पाप ग्रहों से पीड़ित चंद्रमा है, चंद्रमा गड़बड़ है, तो अवसाद होने की संभावना, डिप्रेशन की संभावना जरूर होती है। चंद्रमा को सबसे ज्यादा जो ग्रह खराब करते हैं, दूषित करते हैं, वो तीन प्लेनेट हैं, शनि, राहु और सूर्य। इन तीनों में से किसी एक का या ज्यादा का प्रभाव अगर चंद्रमा के ऊपर पड़ जाए तो निश्चित रूप से व्यक्ति अवसाद में चला जाता है, डिप्रेशन में चला जाता है। यानी डिप्रेशन के लिए सबसे बड़ी भूमिका होती है चंद्रमा की, पहले नंबर पे, और डिप्रेशन को रोकने के लिए, डिप्रेशन को कंट्रोल करने के लिए सबसे बड़ी भूमिका होती है बुध की। यानी डिप्रेशन के लिए दो ग्रह प्रमुख रूप से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, एक है चंद्रमा और दूसरा है मरकरी यानी कि बुध। अब ये जानते हैं कि किन ग्रहों की स्थिति की वजह से किसी व्यक्ति को डिप्रेशन होता है। आप देखे होंगे कुछ लोगों को डिप्रेशन होता है, हुआ और वो ठीक हो गए। कुछ लोगों को डिप्रेशन होता है, जिंदगी भर दवाइयां खानी पड़ती हैं। कुछ लोगों को डिप्रेशन होता है, बड़ा क्रिटिकल हो जाता है, वो कभी ठीक ही नहीं हो पाता, मामला काफी ज्यादा बिगड़ जाता है। तो अलग-अलग तरह के डिप्रेशन लोगों को होते हैं, अलग-अलग तरह के अवसाद लोगों को होते हैं। तो आखिर किन स्थितियों में व्यक्ति को डिप्रेशन होता है, किन स्थितियों में व्यक्ति को अवसाद होता है? देखिए, शनि या राहु अगर चंद्रमा को प्रभावित करें तो डिप्रेशन की स्थिति बन जाती है। अगर शनि चंद्र को प्रभावित करेगा तो भी डिप्रेशन की संभावना होगी, राहु चंद्र को प्रभावित करेगा तो भी डिप्रेशन की संभावना बनेगी। इसमें जो शनि वाला डिप्रेशन है ये कभी-कभी आध्यात्म पैदा कर देता है। चंद्रमा को शनि प्रभावित करे तो आदमी या तो पागल होता है, डिप्रेशन में होता है, या संन्यासी हो जाता है, साधु हो जाता है, संत हो जाता है। चंद्र शनि का जो संयोग है ये मन में इतनी पीड़ा पैदा करता है, इतनी तकलीफ पैदा करता है कि आदमी सोचने लगता है कि पहले हम यही जान लें कि जीवन का सत्य क्या है। और इस चक्कर में व्यक्ति साधना करता है, पूजा करता है, ईश्वर की शरण में जाता है और धीरे-धीरे चंद्रमा शनि वाले मामले में व्यक्ति आध्यात्मिक हो जाता है। इसीलिए चंद्रमा शनि वाले डिप्रेशन को आप कह सकते हैं कि आदमी या तो पागल होगा या तो आध्यात्मिक होगा। ये शनि चंद्रमा में बहुत होता है और अक्सर संत महात्माओं की kundli में शनि चंद्रमा वाला रोल दिखाई भी देता है।
राहु वाला जो डिप्रेशन है ये कल्पना की बीमारियां पैदा करता है। सर में दर्द हुआ तो ब्रेन ट्यूमर हो गया, छाती में दर्द हुआ तो हार्ट की प्रॉब्लम हो गई। उनको लगता है कि मुझे ये बीमारी हो गई, मैं मरने वाला हूं, मुझे कुछ होने वाला है। ये अजीब गरीब टाइप की बीमारी बताएंगे कि मुझे ये दिखाई दे रहा है, मुझे वो दिखाई दे रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे वैसा लग रहा है। ये जो कल्पना की बीमारियां हैं ये राहु वाला जो डिप्रेशन है वो पैदा करता है। और ये डिप्रेशन जल्दी जाता भी नहीं है। राहु का जो डिप्रेशन है, जब चंद्रमा राहु का संबंध बनता है और डिप्रेशन पैदा होता है तो आदमी उलूल जुलूल बात करता है, कल्पनात्मक बात करता है, कहता है मेरी जांच कराओ, मुझे ये बीमारी है, मुझे वो बीमारी है, मुझे ये समस्या है, और होता कुछ भी नहीं है। डॉक्टर भी परेशान हो जाता है कि भैया प्रॉब्लम क्या है। तो राहु वाला अवसाद भी प्रॉब्लमेटिक होता है। चंद्रमा अगर अस्त हो, यानी सूर्य के साथ हो, किसी का जन्म अमावस्या के बहुत नजदीक हुआ हो और चंद्रमा kundli में अस्त हो, तो ऐसी दशा में भी अवसाद की, डिप्रेशन की नौबत आ जाती है। चंद्रमा अगर अस्त होगा तो डिप्रेशन की संभावना काफी ताकतवर तरीके से जिंदगी में बन जाती है। हालांकि जो ऐसा डिप्रेशन है उससे आदमी धीरे-धीरे इंप्रूव कर जाता है, दवाइयां खा के, काउंसलिंग करके धीरे-धीरे आदमी बाहर आ जाता है, चंद्रमा अगर अस्त होता है तो। एक पोजीशन ये होती है कि चंद्रमा kundli में बहुत ही खराब है, डिप्रेशन की संभावना बनती है, चंद्रमा गड़बड़ है, लेकिन kundli में बुध आपका अच्छा है, तो ऐसी दशा में क्या होता है कि व्यक्ति अपनी बुद्धि से अपने मन को कंट्रोल में ले आता है, अपनी बुद्धि से मन को कंट्रोल करता है और अवसाद से निकल जाता है, डिप्रेशन से बाहर आ जाता है। लेकिन अगर बुध भी गड़बड़ हो और चंद्र भी गड़बड़ हो तो ऐसी दशा में अवसाद से निकलना बहुत कठिन होता है। मन भी खराब है और बुद्धि भी खराब है, ऐसी दशा में आपका डिप्रेशन समाप्त होगा ही नहीं। ऐसी दशा में आप डिप्रेशन से बाहर नहीं निकल पाएंगे, बहुत मुश्किल होगी। कभी-कभी यह भी देखा गया है कि बृहस्पति अगर kundli में मजबूत हो तो व्यक्ति डिप्रेशन से बाहर निकल आता है। ऐसा कभी-कभी होता है कि जो जुपिटर है, जो बृहस्पति है, वो kundli में काफी बेहतर है, काफी मजबूत है, तो ऐसी दशा में भी धीरे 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 व्यक्ति डिप्रेशन से बाहर चला आता है।